नमस्ते, मैं doctor Zuber Khan, assistant professor geography, government college Bundi, आपका स्वागत करता हूं B.A. पार्ट प्रथम वर्ष भूगोल की कक्षा में। इस कक्षा में हम भूगोल के द्वितीय प्रश्न पत्र पर्यावरण भूगोल का अध्ययन करते हैं। आज का अध्याय पर्यावरण प्रदूषण से, इनकी पूर्ति के लिए मानव ने प्राकृतिक संसाधनों का निर्दयतापूर्वक शोषण प्रारंभ कर दिया। अब जब हम देखते हैं कि वर्तमान में धीरे-धीरे मानव, जैसे कि हम जानते हैं कि उद्विकास के क्रम के अंदर मानव सभी जीवों में शीर्ष स्तर पर पाया जाता है, क्योंकि मानव के पास अपनी स्वयं की बुद्धि है। उस बुद्धि के बल पर उसने कौशल प्राप्त किया और उस कौशल के द्वारा उसने अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु प्रकृति प्रदत्त संसाधनों का उपयोग किया। अब जैसे जैसे मानव की विकसित होता चला गया, उसके अंदर बुद्धि और कौशल विकसित होता गया, उसके अन्य आवश्यकताएं भी बढ़ती चली गई और जब ये आवश्यकताएं बढ़ती चली गई तो इन बढ़ती हुई आवश्यकताओं का जो भार है, वो दबाव है, वो किस पर पड़ा? प्रकृति प्रदत्त संसाधनों पर। क्योंकि मानव कितना ही आगे क्यों ना बढ़ जाए, पर वो है तो प्रकृति का जीव। वो जब कभी भी अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करेगा उसे हमेशा प्रकृति की ओर देखना पड़ेगा, प्रकृति प्रदत्त संसाधनों की ओर देखना पड़ेगा। तो जब मानव की बहुत ज़्यादा आवश्यकताएं बढ़ गई तो उसने उन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए प्रकृति प्रदत्त संसाधनों का निर्दयता से शोषण करना प्रारंभ कर दिया। और जब इनका शोषण करना प्रारंभ हुआ तो उसके परिणाम स्वरूप मानव और प्रकृति के बीच का जो सामंजस्य था, जो एक संतुलन था, क्योंकि हमने पिछले अध्यायों में पढ़ा है कि पर्यावरण और मानव के बीच में, अर्थात पर्यावरण के जो जैविक घटक हैं और जैविक घटक हैं, उनके मध्य एक सामंजस्य बना रहता है। अब जब अब जैविक घटक तो हम जानते हैं और जैविक घटक है, जैविक घटकों में भी सामंजस्य बना रहता है, पर जैविक घटकों में सबसे ज़्यादा परिवर्तनशील जो घटक है वो मानव है, क्योंकि अन्य जीव जंतु आज भी प्रकृति के उतने ही नज़दीक हैं जितने कि वो पहले हुआ करते थे। पर वर्तमान समय में जो पर्यावरण और जीव जगत के अंदर असंतुलन उत्पन्न हुआ है वो खास तौर से मानव के कारण उत्पन्न हुआ है, क्योंकि मानव ने विकास किया, मानव एक विकास की श्रेणी में आगे बढ़ गया और इस कारण यह असंतुलन उत्पन्न हुआ। अपने जीवन को अधिक सुविधाजनक बनाने के लिए मानव ने अपने पर्यावरण को क्षतिग्रस्त कर दिया। पर्यावरण प्रदूषण मानव की इसी विकासात्मक प्रक्रिया तथा आधुनिकता की देन है। जब हम बात करते हैं कि पर्यावरण प्रदूषण क्या है, तो वास्तव में आज का मानव जिसका सोचने का नज़रिया एक आर्थिक मानव का है, वो विकास की अंधी दौड़ में आगे बढ़ता चला जा रहा है और इस प्रक्रिया के अंदर उसका जो पूरे क्रियाकलाप हैं, गतिविधियाँ हैं, उनकी आवश्यकताओं की जो पूर्ति है, उसका सीधा दबाव प्रकृति प्रदत्त संसाधनों पर पड़ता है, पर्यावरण पर पड़ता है। और जब ये विकास की प्रक्रिया आगे बढ़ती है तो विकास की इस प्रक्रिया के अंदर जो पर्यावरण पर दबाव पड़ता है, उससे पर्यावरण के अंदर जो असंतुलन उत्पन्न होता है, उस असंतुलन को हम पर्यावरण प्रदूषण के नाम से भी जानते हैं। पर्यावरण प्रदूषण के कारण पर्यावरण के तत्व जैसे जल, वायु, मृदा आदि अपनी नैसर्गिक गुणवत्ता खो देते हैं। जब बात आती है कि हम पर्यावरण प्रदूषण की परिभाषा कैसे दें, तो परिभाषा देने के लिए हम कहेंगे प्रदूषण के कारण पर्यावरण के तत्व। अब खास तौर से पर्यावरण के जो हम अजैविक तत्वों की बात करते हैं, उसके अंदर जल है, वायु है, मृदा है, ये खास तौर से पर्यावरण के वो मूलभूत तत्व हैं जिनके ऊपर समस्त जैव जगत अपना विकास करता है और जो उसके जीवित रहने के लिए अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि जहां कहीं भी पर्यावरण के ये मौलिक घटक मौजूद होंगे वहीं पर जैव जगत का विकास होगा। अब प्रदूषण के कारण पर्यावरण के इन मौलिक घटकों के अंदर जब अपद्रव्यताएं आ जाती हैं तो उसके कारण जो उसकी मौलिक गुणवत्ता होती है उसमें धीरे-धीरे गिरावट आने लगती है, और जब पर्यावरण के इन मौलिक घटकों की गुणवत्ता में गिरावट आने लगती है तो ऐसी स्थिति को हम पर्यावरण प्रदूषण के नाम से जानते हैं। इसके कारण पृथ्वी के समस्त जीवधारियों का जीवन संकट में पड़ गया है। पर्यावरण प्रदूषण आज एक विश्वव्यापी समस्या है। अब हुआ यूं कि जब से मानव ने विकास की तेजी की, अब कब से विकास की तेजी की, यदि हम पिछली दो तीन शताब्दियों में जाके देखें तो मानव के अंदर जब एकदम से औद्योगिक क्रांति आई, जब मशीनों ने मानव के हाथ का काम करना शुरू कर दिया, तो ऐसी स्थिति में क्या हुआ, उत्पादन बहुत तेजी से बढ़ने लगा। जब उत्पादन बढ़ने लगा तो बाजार के अंदर चीजें आई, तो फिर धीरे-धीरे मानव की मांग भी बढ़ने लगी और औद्योगिक रूप से बहुत तेजी से विकास हुआ। जब औद्योगिक विकास तेजी से हुआ तो इस सब का जो सीधा प्रभाव पड़ा वो प्रकृति प्रदत्त संसाधनों पर पड़ा। और जब उत्पादन बहुत तेजी से होता है तो साथ-साथ में उसके साथ अपशिष्ट चीजें भी होती हैं, और ऐसी अपशिष्ट चीजें हुई, अपशिष्ट उत्पाद बने और अन्य गतिविधियां या घटनाक्रम इस प्रकार के हुए कि उन्होंने पर्यावरण के मौलिक घटकों की गुणवत्ता में धीरे-धीरे गिरावट लाना शुरू कर दिया। और आज स्थिति ऐसी पहुंच चुकी है कि विश्व के लगभग समस्त राष्ट्र पर्यावरण प्रदूषण की समस्या से जूझ, जूझ रहे हैं। और आज की स्थिति में पर्यावरण प्रदूषण एक विश्वव्यापी समस्या बन चुका है। ये किसी एक देश विशेष की या स्थान विशेष की समस्या नहीं है, अपितु ये संपूर्ण संसार की, संपूर्ण विश्व की समस्या बन चुका है।
प्रदूषण का अर्थ व परिभाषा। प्रदूषण अंग्रेजी भाषा के शब्द पॉल्यूशन का अनुवाद है, जो मूल रूप से लैटिन भाषा के पॉल्यूटस से बना है। अब जब हम बात करते हैं कि प्रदूषण शब्द आया कहां से, तो वास्तव में प्रदूषण शब्द अंग्रेजी भाषा के पॉल्यूशन का हिंदी रूपांतरण है और पॉल्यूशन शब्द लैटिन भाषा के पॉल्यूटस से बना है। इसका शाब्दिक अर्थ, किसका शाब्दिक अर्थ? पॉल्यूटस। पॉल्यूटस का शाब्दिक अर्थ होता है दूषित करना, अर्थात किसी भी चीज की गुणवत्ता में जब गिरावट आती है, उसके अंदर अपद्रव्यताएं पहुंच जाती हैं, तो वो चीज दूषित हो जाती है। जैसे कि हम जानते हैं कि एक शुद्ध जल है, शुद्ध जल के अंदर यदि कुछ अपद्रव्यताएं गिर जाती हैं जो कि उसकी मौलिक गुणवत्ता की चीजें नहीं है, जो कि उसकी मूल प्रकृति की चीजें नहीं हैं उस तत्व की, जब उसके अंदर बाहर से कुछ ऐसी चीजें गिर जाती हैं जिन्हें हम अपद्रव्यताएं कहते हैं, और अपद्रव्यताओं के कारण उसकी गुणवत्ता में गिरावट आने लगती है, तो ऐसी स्थिति को हम उस तत्व के लिए प्रदूषण की स्थिति कहेंगे। जैसे कि अभी हम जल प्रदूषण की बात करते हैं, यदि हमारे आसपास के जलाशयों के अंदर दूषित जल आकर मिल जाता है या कूड़ा कचरा करकट अन्य चीजें आके मिल जाती हैं या कोई रासायनिक प्रदूषक तत्व आके मिल जाते हैं जो कि वास्तव में उस क्षेत्र के जलाशय की मौलिकता में नहीं है, उस जल की मौलिक विशेषताएं नहीं है, और इस प्रकार की चीजें जब उसमें आके मिलती हैं तो इनको हम अपद्रव्यताएं कहते हैं। और जब अपद्रव्यताएं किसी तत्व में आकर मिल जाती हैं तो वो उसे दूषित कर देती हैं और इसी को हम आगे चल के प्रदूषण भी कहते हैं। प्रदूषण से अभिप्राय शुद्धता या गुणवत्ता हार्स में होना है। अब देखिए, मैं इतनी देर से यही भी कहना चाह रहा हूं, यही बता रहा हूं कि जब किसी तत्व की गुणवत्ता या शुद्धता में कमी आती है तो उसको हम क्या कहेंगे? प्रदूषण कहेंगे, क्योंकि उसकी मौलिकता के अंदर वो चीजें नहीं है, उसकी मौलिकता के अलावा उसकी मौलिक विशेषताओं के अतिरिक्त जब उसके अंदर अन्य बाहरी तत्वों का समावेश होता है जिन्हें हम अपद्रव्यताएं नाम देते हैं, जो कि उस तत्व की मौलिक गुणवत्ता में गिरावट ला देती हैं। प्रदूषण की कोई सर्वमान्य परिभाषा नहीं है। विभिन्न विद्वानों ने इसे अपने अपने दृष्टिकोण से परिभाषित किया है। चलिए देखते हैं प्रदूषण की जो परिभाषा है वो अलग-अलग विद्वानों ने किस प्रकार से दी है, क्योंकि प्रदूषण की जब हम परिभाषा की बात करते हैं तो इसकी कोई एक विशिष्ट परिभाषा नहीं है, पर अलग-अलग विद्वानों के द्वारा इसको अलग-अलग प्रकार से परिभाषित किया गया है। इनमें से मुख्य रूप से जो परिभाषाएं दी गई है उसका अध्ययन हम इस अध्याय में करें। प्रदूषण से तात्पर्य मानव द्वारा पर्यावरण को अशुद्ध करने से है, जिससे यह सजीवों के लिए हानिप्रद हो जाता है तथा इसका गुणात्मक मूल्य हट जाता है। अब प्रदूषण से तात्पर्य क्या है?
स्मिथ ने ये बात कही है। स्मिथ ये कहना चाह रहे हैं मानव द्वारा पर्यावरण को अशुद्ध करना ही प्रदूषण कहलाता है। अब बात यहाँ आती है मानव द्वारा क्यों? जैसा कि मैंने आपको पिछले अध्यायों में पढ़ाया कि पर्यावरण क्या होता है। पर्यावरण वास्तव में किसी भी क्षेत्र के अजैविक घटकों और जैविक घटकों के मध्य जो संतुलन बना होता है उसे हम उस क्षेत्र का पर्यावरण कहते हैं। अर्थात बाहरी दशाएं जो किसी क्षेत्र के जैव समुदाय की उत्पत्ति, विकास, गुण और मृत्यु और आदि को प्रभावित करती हैं वो पर्यावरण कहलाता है। अब यहाँ पे क्या होता है भाई, जैविक घटक और उस क्षेत्र के अजैविक घटकों की आपसी क्रियाएं। अब जैविक घटकों के अंदर मानव ही एक ऐसा घटक है जो कि सबसे ज्यादा परिवर्तनशील है, जो कि वेरिएबल है। इसी कारण स्मिथ ने यह माना कि मानव द्वारा पर्यावरण को अशुद्ध करना, क्योंकि अन्य जीवों ने तो नहीं किया, अन्य जीव तो आज भी पर्यावरण के उतने ही नजदीक हैं जितना कि वो शुरुआत में हुआ करते थे। परिवर्तन किसमें आया? लगातार परिवर्तन आया मानव में, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया मानव उद्विकास के क्रम में शीर्ष स्तर पर पाया जाता है, क्योंकि मानव के पास सर्वाधिक बुद्धि है और उस बुद्धि और कौशल के बल पर मानव की लगातार विकास में आगे बढ़ता गया, जिससे उसकी आवश्यकताएं बढ़ती गई, आवश्यकताएं बढ़ती गई और इन आवश्यकताओं की पूर्ति का दबाव सीधा-सीधा पर्यावरण पर पड़ता गया। और आखिरकार क्या हुआ, जब पर्यावरण के तत्वों पर अत्यधिक दबाव पड़ा तो उसके अंदर अशुद्धि, अशुद्धि आ गई, वो अशुद्ध हो गया, वो प्रदूषित हो गया। और इसी को स्मिथ ने कहा है कि प्रदूषण से तात्पर्य मानव द्वारा पर्यावरण को अशुद्ध करने से है, जिसका परिणाम क्या होता है कि वो सजीवों के लिए हानिकारक हो जाता है, क्योंकि उसकी गुणात्मक मूल्य अर्थात उसकी गुणवत्ता धीरे-धीरे कम होने लगती है। मानव के पर्यावरण के संदर्भ में कोई भी तत्व जो अनुचित स्थान पर, अनुचित समय, अनुचित मात्रा में, अनुचित भौतिक या रासायनिक रूप में पाया जाता हो, प्रदूषण कहलाता है। यह परिभाषा दी है हैगेट ने। पीटर हैगेट इनका पूरा नाम है। पीटर हैगेट के अनुसार पर्यावरण किसे कहते हैं, प्रदूषण किसे कहते हैं? पर्यावरण के संदर्भ में कोई भी तत्व जो अनुचित स्थान पर, पर्यावरण के संदर्भ में कोई भी तत्व जो अनुचित स्थान पर, अनुचित समय, अनुचित मात्रा में, अनुचित भौतिक व रासायनिक रूप में पाया जाता हो, प्रदूषण कहलाता है। पर्यावरण के संदर्भ में वो कोई भी तत्व जो कि उसकी मौलिकता का नहीं है, जो कि पर्यावरण के मूल तत्वों से जुड़ा हुआ नहीं है, वो, वो उसकी मौलिकता का तत्व नहीं है, अपितु वो बाहर से आया तो हुआ तत्व है, अर्थात वो एक अपद्रव्यता है। इसको हेगेट बताना चाह रहे हैं कि पर्यावरण की मौलिक विशेषताओं को न लिए हुए कोई दूसरा तत्व जो कि उससे अलग है, जब वो पर्यावरण के तत्वों के साथ आकर मिल जाता है तो ऐसी स्थिति को क्या कहा जाता है? ऐसी स्थिति को प्रदूषण कहा जाता है। अर्थात पर्यावरण के मौलिक तत्वों के अंदर अपद्रव्यताओं के मिलने के कारण प्रदूषण फैल जाता है।
प्रदूषण वायु, भूमि तथा जल के भौतिक, रासायनिक, जैविक गुणों में होने वाला अवांछनीय परिवर्तन है, जिससे मानव तथा अन्य जीवों, औद्योगिक प्रक्रियाओं, जीवन दशाओं, सांस्कृतिक गुणों तथा प्राकृतिक संसाधनों को कोई हानि हो या हानि होने की आशंका हो, यह प्रदूषण कहलाता है। ये किसने कहा? अमेरिकन राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी। अमेरिकन राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी ने पर्यावरण की परिभाषा देते हुए लिखा कि प्रदूषण वास्तव में पर्यावरण के मौलिक तत्व जैसे वायु, भूमि, जल के भौतिक गुणों या उसके रासायनिक गुणों या उसके जैविक गुणों में होने वाला अवांछनीय परिवर्तन है। अर्थात ये तीनों पर्यावरण के मौलिक तत्व हैं। जब इनके भौतिक, रासायनिक या जैविक गुणों में कोई ऐसे परिवर्तन हो जाते हैं जो कि वांछनीय नहीं है, वांछ अवांछनीय का तात्पर्य अर्थात वो परिवर्तन जो कि नहीं होने चाहिए वो हो जाते हैं, तो फिर क्या होता है? ऐसी स्थिति में जिसके कारण मनुष्य या अन्य जीवों, औद्योगिक प्रक्रियाओं, जीवन दशाओं, सांस्कृतिक गुणों, प्राकृतिक संसाधनों को हानि हो या हानि होने की संभावना हो, अर्थात पर्यावरण के भूमि, जल और वायु जैसे मौलिक तत्वों में जब भौतिक, रासायनिक, जैविक गुणों में कोई अवांछनीय परिवर्तन हो जाते हैं जिसके कारण मानव व अन्य जीवों तथा औद्योगिक प्रक्रियाओं, जीवन दशाओं आदि के लिए कोई हानि हो गई हो या उनसे हानि होने की संभावना हो, ऐसी स्थिति को पर्यावरण प्रदूषण कहा जाता है। सारांश रूप में हम कह सकते हैं कि पर्यावरण के किसी भी तत्व में होने वाला अवांछनीय परिवर्तन जिससे जीव जगत पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, प्रदूषण कहलाता है। सारांश रूप में हम ये कह सकते हैं कि पर्यावरण के किसी भी तत्व में कोई भी ऐसा परिवर्तन हो जाए जो कि वास्तव में होना नहीं चाहिए था, तो उस स्थिति को हम पर्यावरण प्रदूषण कहते हैं, जिससे जीव जगत पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। जीव जगत के अंदर हम सभी सजीवों को सम्मिलित करते हैं और पर्यावरण के जब मौलिक तत्वों के अंदर परिवर्तन आ जाते हैं, उनकी गुणवत्ता में ह्रास हो जाता है, इसके कारण जीव जगत पर यदि कोई दुष्प्रभाव पड़ता है तो इस संपूर्ण प्रक्रिया को हम पर्यावरण प्रदूषण के नाम से जानते हैं। प्रदूषक या पॉल्यूटेंट्स। अब वास्तव में प्रदूषक क्या होते हैं? जब हम प्रदूषण की बात करते हैं तो प्रदूषक क्या होते हैं? यहाँ पे वर्ड आता है प्रदूषण फैलता कैसे। जो चीज मैंने अभी आपको बताई, जिनको मैं अपद्रव्यताएं कह रहा था, वास्तव में उसे हम पॉल्यूटेंट्स या प्रदूषक के नाम से भी जानते हैं। ऐसे पदार्थ जो पर्यावरण में प्रदूषण फैलाते हैं उनको हम क्या कहते हैं? प्रदूषक कहते हैं। अर्थात ऐसे तत्व जो कि पर्यावरण के मौलिक घटकों में जाकर मिल जाते हैं और वो मूल रूप से उसका भाग नहीं होते, अर्थात वो बाहरी तत्व होते हैं, वो अपद्रव्यताएं होते हैं, और ऐसे तत्वों को हम पर्यावरण प्रदूषण की प्रक्रिया के दौरान प्रदूषक के नाम से जानते हैं, पॉल्यूटेंट्स के नाम से जानते हैं। चलिए देखते हैं कि पर्यावरण प्रदूषण के दौरान पॉल्यूटेंट्स क्या होते हैं। पॉल्यूटेंट्स वे तत्व जो कि प्रदूषण को फैलाते हैं। देखते हैं ये कितने प्रकार के और कैसे होते हैं।
मानव द्वारा प्रयुक्त की जाने वाली वस्तु वस्तुओं की त्याज्य सामग्री, त्याज्य सामग्री से तात्पर्य है त्यागने योग्य सामग्री या अपशिष्ट, जैसे घरेलू कूड़ा कचरा, कारखानों के अपशिष्ट पदार्थ, वाहनों का धुआँ आदि इसके अंदर सम्मिलित हैं। किसमें सम्मिलित हैं? पॉल्यूटेंट्स में सम्मिलित हैं, प्रदूषक में सम्मिलित हैं। ऐसी चीजें जो कि मानव त्याग देता है, त्यागने के रूप में जो उसके काम की नहीं है वो पर्यावरण में या घर के बाहर यूँ फेंक देता है। तो घर के बाहर हमने तो अपने घर से बाहर निकाल दी, हमारे लिए तो वो अपशिष्ट पदार्थ है, हमारे लिए तो बेकार चीज़ है, पर वो पर्यावरण में जाकर पर्यावरण को दूषित कर देती है। तो ऐसी चीज़ें घरेलू कूड़ा कचरा जैसे कारखानों के अपशिष्ट, वाहनों का धुआँ आदि इसी प्रकार की चीज़ें हैं जिन्हें हम प्रदूषक की संज्ञा देते हैं। औद्योगिक राष्ट्रों में प्रदूषकों का उत्पादन ज़्यादा होता है। अब हम ये चीज़ आसानी से समझ सकते हैं, ऐसे राष्ट्र जहां पर औद्योगिक उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है, जहां ज़्यादा औद्योगिक उत्पादन होगा वहां पर प्रदूषक भी ज़्यादा बनेंगे और विभिन्न प्रकार के प्रदूषक बनेंगे। किसी भी उत्पाद को बनाने के लिए विभिन्न प्रकार के कच्चे माल सामग्री का उपयोग किया जाता है, रासायनिक तत्वों का उपयोग किया जाता है, रासायनिक प्रक्रिया का उपयोग किया जाता है, मशीनों का उपयोग किया जाता है, ईंधन का उपयोग किया जाता है और इन सभी चीज़ों के अपशिष्ट पदार्थ निकलते हैं और ये सारे अपशिष्ट पदार्थ सीधे ही पर्यावरण में मिल जाते हैं, विभिन्न रूपों में मिल जाते हैं। जलीय क्षेत्रों में मिलने से जल प्रदूषण फैलाते हैं, भूमि पर अपशिष्ट के रूप में पड़े रहने से भूमि प्रदूषण या मृदा प्रदूषण फैलाते हैं, वायु में सीधे मिल जाने पर ये वायु प्रदूषण को फैलाने का कार्य करते हैं। तो इस प्रकार की सारी चीजें जहां औद्योगिक प्रक्रियाएं ज्यादा होंगी, औद्योगिक उत्पादन ज्यादा होगा, वहां पे पॉल्यूटेंट्स भी ज्यादा होंगे। प्रदूषक अनेक प्रकार के होते हैं, जैसे ठोस प्रदूषक, द्रव प्रदूषक, गैसीय रूप के प्रदूषक, प्राकृतिक या मानवकृत प्रदूषक और मिश्रित प्रकार के प्रदूषक। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, जल में मिलने वाले प्रदूषक हुए कि अब वो जलीय रूप में भी हो सकते हैं, ठोस रूप में भी होते हैं। गैस में मिलने, वायु में मिलने वाले जो प्रदूषक हैं, हो सकता है कि वो गैसीय रूप के प्रदूषक हों, हो सकता है कि वो राख के रूप में प्रदूषक हों, तो कई प्रकार के प्रदूषक हो सकते हैं। Carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen oxide, hydrocarbon, sulphuric अम्ल, क्लोरीन व फ्लोराइड, क्लोराइड, विभिन्न प्रकार के प्रकाश जनित रसायन, ब्रोमाइड, रासायनिक उर्वरक, कीटनाशक, शाकनाशक, पारा, सीसा, लोहा, जस्ता, रेडियोधर्मी पदार्थ, ताप, मल, शोर, कालिख, धुआं, टार, धूल आदि प्रकार के प्रदूषक। ये विभिन्न प्रकार के पर्यावरणीय प्रदूषक हैं जो कि पर्यावरण में मिलकर पर्यावरण के मौलिक तत्वों जैसे कि जल, वायु, मृदा आदि की गुणवत्ता में लगातार गिरावट लाते रहते हैं। जब इनकी गुणवत्ता में गिरावट आती है तो ऐसी स्थिति को हम पर्यावरण प्रदूषण कहते हैं। जैसा कि अभी हमने पिछले स्लाइड में पढ़ा था, ये देखा था कि वास्तव में पर्यावरण प्रदूषण क्या होता है कि पर्यावरण के भौतिक, रासायनिक तथा जैविक गुणों में होने वाला कोई भी अवांछनीय परिवर्तन पर्यावरण प्रदूषण कहलाता है। और ये अवांछनीय परिवर्तन आता कब है? जब पर्यावरण के मौलिक घटक जैसे जल, वायु व मृदा आदि के अंदर कोई अपद्रव्यताएं आ जाती हैं। अपद्रव्यताओं से तात्पर्य प्रदूषक आ जाते हैं। तो ऐसी स्थिति को क्या कहते हैं कि आने से ऐसी स्थिति में क्या होता है कि उस पर्यावरण के मौलिक घटकों की गुणवत्ता में गिरावट आने लगती है और ऐसी स्थिति को हम पर्यावरण प्रदूषण के नाम से जानते हैं। असाइनमेंट, इस अध्याय के असाइनमेंट के रूप में हम ये देखते हैं कि पर्यावरण प्रदूषण किसे कहते हैं, अर्थात पर्यावरण प्रदूषण की आपको परिभाषा लिखनी है और इस परिभाषा के लिए आप अधिकतम 20 शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं। दूसरा है पर्यावरण प्रदूषण की परिभाषा पर एक संक्षिप्त लेख लिखिए। इसके अंदर आपको 200 शब्दों में पर्यावरण प्रदूषण को समझाना है, साथ में आपको उसकी डिटेल में परिभाषा के बारे में बताना है, जिसमें विभिन्न विद्वानों द्वारा दिए गए मतों के बारे में, उनके द्वारा दी गई परिभाषाओं के बारे में आपको लिखना है। धन्यवाद, आपने ये वीडियो अंत तक देखा। जल्द ही नए अध्याय के अगले वीडियो के साथ हम फिर से मिलेंगे।